आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार। एक त्रिभुज के शीर्ष A x one comma x tan alpha, B x two comma x tan beta, C x three comma x tan lambda है। यदि त्रिभुज ए बी सी का परिकेंद्र मूल बिंदु है तब ए तथा H a,b इसका लंब केंद्र है, तब ए बटा बी बराबर क्या होगा ये आप लोगों को यहाँ पे बताना है। तो देखिए जरा यहाँ पे सबसे पहले मैं आप लोगों को एक बात बताना चाहता हूँ। मान लेते हैं कि इसकी जो परिवर्त की त्रिज्या है, हमने मान लिया, माना कैपिटल आर जो वो क्या है, परिवर्त की त्रिज्या है। तो यहाँ पे देखिए इसका जो परिकेंद्र है वो तो मूल बिंदु है, तो मूल बिंदु से इसकी, इसकी और इसकी दूरी जो है वो समान रहने वाली है, यानी कि ओ ए बराबर ओ बी बराबर ओ सी बराबर आर आने वाला है। देखिए यहाँ पे तो मान निकाल लेते हैं। तो देखिए आर का मान, देखिए मूल बिंदु से दूरी का सूत्र क्या होता है, एक्स का गुणांक का वर्ग प्लस वाई, एक्स निर्देशांक का वर्ग प्लस वाई निर्देशांक का वर्ग। तो ये आ गया x one square plus x two x one square tan square alpha. तो ये जो मान है देखिए यहाँ पे एक्स वन स्क्वायर बाहर आ जाएगा वर्गमूल में से, ये बन जाएगा एक प्लस टेन स्क्वायर अल्फा। एक प्लस टेन स्क्वायर अल्फा क्या हो जाएगा आपके पास, सेक स्क्वायर अल्फा, वर्गमूल कट जाएगा, तो ये आ गया एक्स वन सेक अल्फा, ये आ गया आपके पास में यहाँ पे आर। तो एक्स वन कितना बन जाएगा आपके पास में आर कोस अल्फा। अब देखिए जरा ध्यान से, आप अगर यहाँ पे ओबी के लिए करेंगे तो यहाँ पे एक्स वन की जगह एक्स टू आएगा, अल्फा की जगह बीटा आएगा, बाकी गणनाएँ सेम होंगी। तो यहाँ से आप लोग क्या कह पाएंगे कि एक्स टू बराबर क्या हो जाएगा आपके पास में आर कोस बीटा। इसी प्रकार अगर आप एक्स थ्री के लिए करेंगे तो बीटा की जगह क्या आ जाएगा आपके पास में लेमडा आ जाएगा और आर आपके पास में ऐसे आ जाएगा। तो यहाँ पे ये पहली समीकरण, ये दूसरी समीकरण और ये तीसरी समीकरण। अब अगर मैं यहाँ पे इस त्रिभुज का केंद्रक निकालना चाहूँ, अगर मैं यहाँ पे इस त्रिभुज का केंद्रक निकालना चाहूँ जिसे जी से व्यक्त किया जाता है, तो केंद्रक का सूत्र क्या होता है, सिग्मा एक्स वन बटा तीन कोमा सिग्मा वाई वन बटा तीन, यही होता है हमारे पास में यहाँ पे इसका सूत्र। तो देखिए जरा यहाँ पे अगर आप लोग मान रखेंगे तो देखिए आपको क्या मिलेगा। देखिए इसी के साथ में सबसे पहले अगर मैं यहाँ पे वाई वन, वाई टू और वाई थ्री का मान निकालना चाहूँ तो देखिए वाई वन का मान निकालते हैं। वाई वन का मान निकालने के लिए आपको एक्स वन को किससे गुणा करना पड़ेगा, tan alpha से, तो यहाँ पे गुणा कर दीजिए तो ये बन जाएगा r cos alpha. Tan alpha का मान रख देते हैं, ये बन गया आपके पास में साइन अल्फा बटा cos alpha. Cos alpha cos alpha cut जाएगा तो ये मान आ जाएगा आर साइन अल्फा. इसी प्रकार से ये भी क्या बन जाएगा आर साइन बीटा, और इसी प्रकार से ये भी क्या बन जाएगा आर साइन लेमडा। तो ये हो गया समीकरण नंबर चार, पाँच और छह। अब देखिए यहाँ पे आप ये मान रख दीजिए तो जी का जो निर्देशांक है वो क्या निकल के आएगा वो देखते हैं जरा। जी का जो निर्देशांक है वो आपके पास में यहाँ पे बन जाएगा। देखिए मैं इसको शॉर्ट में ही लिखूंगा। देखिए यहाँ पे सिग्मा लगा रहा हूँ, यहाँ पे देखिए इसको मैंने लिख दिया आर कोस अल्फा बटा तीन। इसका क्या मतलब हो यहाँ पे कि यहाँ पे आपके पास में देखिए एक बार अल्फा लिखना है, फिर प्लस लगाना है, फिर अल्फा की जगह बीटा लिखना है, फिर प्लस लगाना है, फिर अल्फा की जगह लेमडा लिखना है। इसी प्रकार सिग्मा यहाँ पे क्या हो जाएगा आपके पास में यहाँ पे आर sine alpha बटा तीन। ये आ गया आपके पास में यहाँ पे। अब देखिए आपका जो एच दिया गया है वो कितना दिया गया, ए कोमा बी दिया गया। अब हम लोगों को ये पता है कि जो परिकेंद्र होता है वो, जो केंद्रक होता है वो तथा जो लंब केंद्र होता है वो, ये कैसे होते हैं, संरेखीय होते हैं। तो इनके जो संरेखीय होने की शर्त है वो मैं यहाँ पे लगाऊंगा, क्या लगाऊंगा, ओ एच की प्रवणता बराबर ओ जी की प्रवणता। तो देखिए यहाँ पे क्या निकल के आएगा, यहाँ पे देखिए एच का जो ये है आपके पास में और प्रवणता का जो सूत्र होता है एम बराबर क्या होता है, y two minus y one बटा x two minus x one. तो देखिए यहाँ पे क्या निकलेगा, यहाँ देखिए ओ एच ये बन जाएगा आपके पास में बी माइनस जीरो बटा ए माइनस जीरो, और यहाँ देखिए जी, जी क्या आ जाएगा आपके पास में यहाँ पे सिग्मा आर साइन अल्फा बटा तीन माइनस जीरो, और ये बनेगा आपके पास में यहाँ पे सिग्मा आर कोस अल्फा बटा तीन माइनस जीरो। ये मान निकल आएगा आपके पास में यहाँ पे। अब देखिए जरा आगे हम लोगों को यहाँ पे क्या करना है। अब देखिए यहाँ पे ये जो है ये तीन से तीन कट जाएगा, तीन से तीन बिल्कुल कट जाएगा, यहाँ पे बी बटा ए बनेगा। इस समीकरण को उल्टा कर रहा हूँ तो ये समीकरण बन जाएगा ए बटा बी, ये आ जाएगा आपके पास में यहाँ पे सिग्मा आर कोस अल्फा बटा सिग्मा आर साइन अल्फा। अब देखिए इसको खोल के लिख देते हैं तो ये बन जाएगा, देखिए आर कॉमन आ जाएगा, ये बन गया cos alpha plus cos beta plus cos del lambda, फिर यहाँ पे बटा में आर, ये आ गया आपके पास में यहाँ पे sine alpha plus sine beta plus sine lambda, R से आर कट जाएगा। तो देखिए इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो आपके पास में क्या निकल गया, ऊपर कोस के पद जुड़ रहे हैं और नीचे साइन के पद जुड़ रहे हैं। अतः इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो आखिरी विकल्प होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET IIT JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।